जिने के मंगरुप ठनक शित्र स्थित नैशनल हाईवे 89 पर चेर्मेन प्रोसेस हाउस के गोदाम में अलसवेरे भीशन आग लगने से लाखों का नुकसान हो गया जानकारी के अनुसार हमिर्टर ग्रोस सेंटर में इसीत मुकेश अगरवाल की चेर्मेन प्रोसेस में रात करीब दो बजे कपड़ा गोदाम में भीशन आग लग गई देखते ही देखते बेकाबू ही आग ने विक्राल रूप धारन कर दिया फिशन आग लगने के दोरान मौके पर हरकम की इस्तिती बन गई आग लगने और उसके पूरे गोदाम को चपेट में लेने की खबर फैलते ही इसकी सूचना दमकर विभाग को दी गई लेकिन जब तक दमकर पहुँचती और आग पर काबू पाती दप्टर गोदाम में रखा सबी सामान जल कर राख में तब्दिल हो चुका था करीब एक दरजन फाइव ब्रिगेट की गाड़ियों ने चालिस चक्कर करके आग पर काबू तो पा लिया लेकिन आग से लाखो का नुकसान हो गया देरात लगी आग सुबह तक रुक रुक कर धढ़ती रही आग लगने से लाखो रुपे का नुकसान होने का अंदेशा ज कुबार उठता देखकर दूर के इलागों के लोग भी मौके पर पहुंच गए इस्तानिय पुलिस और दमकल विभाग की अधिकारी आग लगने की वजहों का पता लगाने में जुट गए हैं